किसी भी कोशिश में हमने कभी भी कोई भी वर्कर से चार्ज करने की बात नहीं की है। हमने पिचासी परसेंट जो पूरी ट्रांसपोर्टेशन का कॉस्ट बियर किया जाता है, वह पिचासी परसेंट जो है वो रेलवेज बियर करती हैं, पंद्रह परसेंट स्टेट को बियर करना है। और उसी प्रोसेस और बेस्ड ऑन स्टेट्स रिक्वेस्ट जो ये प्रोसेस शुरू हुआ है कि जो कुछ लिमिटेड पैसेंजर्स, जो स्टैंडर्ड पैसेंजर्स हैं, माइग्रेंट लेबरर्स हैं, जिनको लिमिटेड लोगों को लेके जाना है for some very particular reason, उसको state government उसी तहत में कोऑर्डिनेट भी कर रही है, एक्सेप्ट फॉर वन और टू स्टेट्स।
रेलवे राज्यों के अनुरोध पर विशेष श्रमिक ट्रेनें चला रही है, जिसके माध्यम से हजारों फंसे हुए प्रवासी लोगों को उनके घरों तक पहुंचाया जा रहा है। इस प्रकार से फंसे मजदूरों की वापसी को लेकर पहले ही गाइडलाइन जारी की जा चुकी है, जिसके तहत अगर जरूरी नहीं है तो लोग यात्रा ना करें और बहुत जरूरी हो तभी यात्रा करें। यात्रा करने के लिए लोगों को राज्य सरकार द्वारा नियुक्त किए गए नोडल अधिकारी से संपर्क करना पड़ेगा, जिसके आधार पर संबंधित राज्य सरकारें ही फैसला करेंगी कि किसी व्यक्ति को यात्रा करने की अनुमति देनी है या नहीं। मजदूरों की घर वापसी पर कांग्रेस पार्टी की ओर से बयान आया कि सरकार को मजदूरों से किराया नहीं वसूलना चाहिए। केरल सरकार ने भी जो नियम तय किए उसके तहत किराया वसूलने की बात कही, जिसकी वजह से भी इस मसले पर बेवजह विवाद बढ़ गया। इस राजनीतिक बयानबाजी के बाद भाजपा भी कांग्रेस पर आक्रामक हो गई और कांग्रेस पर आरोप लगाया कि उनको इस प्रकार के संवेदनशील मुद्दे पर राजनीति से बचना चाहिए। भाजपा प्रवक्ता संबित पात्रा ने ट्वीट करके राहुल गांधी को घेरा और लिखा, रेलवे ने कभी भी टिकट बेचने की बात ही नहीं कही। पहले जारी की गई गाइडलाइन में ये बात स्पष्ट तौर पर लिखी हुई है। ये जिम्मेदारी राज्य सरकारों की है, जिसमें कांग्रेस शासित राज्य सरकारें अपनी जिम्मेदारी नहीं निभा रहीं।
पचासी फीसदी जो खर्चा है वो केंद्र उठाएगा, पंद्रह फीसदी राज्य सरकार देंगे। इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं है। लेकिन कांग्रेस पार्टी इस पर सियासत कर रही है। अभी तक इतने दिन से कोरोना वायरस से पूरा देश लड़ रहा है, उसमें कांग्रेस का कोई कंट्रीब्यूशन नहीं है सहयोग में। लेकिन जब अब हम कोरोना पर निर्णायक लड़ाई लड़ रहे हैं तो कांग्रेस पार्टी ये कहकर कि हम रेलवे का पैसा हम जमा करेंगे, कंफ्यूजन पैदा कर रही है।
इस बीच केंद्र सरकार के इस प्रयास की कई राज्यों के मुख्यमंत्रियों ने सराहना की है और कहा है कि इस संकट की घड़ी में केंद्र ने ये संवेदनशील कदम उठाया है। आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, बिहार, मध्य प्रदेश जैसे तमाम राज्यों ने पूरा खर्चा उठाने की बात कही है, तो वहीं कुछ राज्य हैं जिन्होंने अभी तक ये फैसला नहीं लिया है। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा है कि वो सभी मजदूरों को वापस बुलाने का सारा खर्च उठाएंगे।
केंद्र सरकार को इस बात के लिए धन्यवाद देते हैं कि रेलगाड़ी के माध्यम से ही हमारे जो प्रवासी बाहर फंसे हुए हैं, बिहार के रहने वाले लोग वहाँ, चाहे छात्र हों या मजदूर हों या कोई पर्यटक हो या कोई भी हो, तो ट्रेन से ही आने की सुविधा उनके लिए बेहतर होगी। ये व्यवस्था कर दी गई और पिछले दो दिनों से यह सिलसिला प्रारंभ भी हो गया। जानकारी दे दें कि उसके लिए जो भी स्टूडेंट आ रहे हैं उनको कोई रेल का भाड़ा नहीं देना है। राज्य सरकार रेलवे को पैसा दे रही है।
मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने भी मजदूरों की घर वापसी पर पूरा खर्चा राज्य सरकार द्वारा वहन करने की बात कही है। अपने एक ट्वीट में उन्होंने लिखा है कि हमने अब तक मध्य प्रदेश के साठ हज़ार से भी ज़्यादा श्रमिकों को अपने अपने घरों तक उनका पूरा ख्याल रखते हुए पहुँचाया है। सिर्फ़ इतना ही नहीं, हमारे यहाँ के मेहमान श्रमिकों को भी हमने उनके राज्यों में सम्मान सहित भिजवाया है। मध्य प्रदेश ने पहले ही अलग अलग राज्यों में फंसे श्रमिकों को सरकार के खर्चे पर वापस लाने का काम शुरू कर दिया है। गौरतलब है कि रेलवे ने देश के विभिन्न हिस्सों से अब तक श्रमिक विशेष ट्रेनें चलाई हैं और संकट के इस समय में विशेष रूप से गरीब से गरीब लोगों को सुरक्षित और सुविधाजनक यात्रा प्रदान करने की अपनी सामाजिक ज़िम्मेदारी को पूरा कर रही है।
बहुत कम समय में पुलिस स्टेशन वाइज हमने बूथ ओपन करके सबका रजिस्ट्रेशन करवाया, रजिस्ट्रेशन करके डाटा बनाया। डाटा बनाने के बाद में जो कुछ भी उसके नॉर्म्स प्रोसीजर्स है, हर एक का मेडिकल स्क्रीनिंग करके एक बहुत थोड़े।